क्या आपने भी इस वर्ष यानी कि 2023 में क्लास टेंथ का यानी मैट्रिक बोर्ड से आप लोगों ने एग्जाम दिया, तो आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ी खबर निकल करके आ रही है, क्योंकि आपको ये पता है कि मैट्रिक यानी कि दसवीं का जो कॉपी का मूल्यांकन है वो लगभग पूरा हो चुका है। और इसी बीच में एक और बहुत बड़ी अपडेट निकल करके आ रही कि जो कॉपी का मूल्यांकन है, जो लोग टीचर यहाँ पर आपको दिख रहा है, ये सभी जो मूल्यांकन किए हैं इन्होंने एक बहुत बड़ी गलती कर दी है। वो गलती आपको हम बता जैसा कि इन लोगों का लास्ट डेट था यानी कि 14 तारीख तक, 14 तारीख यानी कि आज लास्ट डेट था इन लोगों को कॉपी चेक करने का। तो ये लोग कॉपी तो चेक किया। आइए हम सबसे पहले आपको उस खबर की ओर ले चलते हैं जो बच्चों के साथ बहुत बड़ी जो है आप लोग कह सकते हैं फ्रॉडगिरी भी किया जा रहा है। जैसा कि आप लोगों को मैं वो न्यूज़ दिखाने वाला हूँ, आप लोग देखेंगे मैट्रिक की कॉपी जांच अलग-अलग जिलों के सामने सामने से आ रहा है मामला। देखिए यहाँ पर बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रहा है। अपडेट क्या है कि मैट्रिक की जो कॉपी जांच हुई है उसमें से अलग-अलग जिलों से जो निकल कर के सामने आया है मामला, वह काफ़ी कह सकते हैं आप लोग बहुत ही ख़राब है। देखिए कॉपी जाँच की कॉपी जाँच ली पर मार्क्स बढ़ाना चढ़ाना जो है भूल गए। देखिए काफ़ी यहाँ पर मिस्टेक वाली बात की जा रही है कि कॉपी का जाँच जो है यह हो चुका है, ठीक है ना, कॉपी का जांच हो गया, लेकिन जो मार्क्स चढ़ाना होता है, नंबर जो चढ़ाना होता है, वो शिक्षक लोग जो है ना, यानी परीक्षक जो लोग हैं वो सभी भूल गए। तो देखिए ये मामला कहाँ का है, किस जिला का है, वो भी आपको हम बताते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर हम जूमिंग करके यहाँ पर सही से आपको अपडेट कराएंगे। तो देखिए यहाँ पर आप लोग देखेंगे प्रमुख संवाददाता यानी मुजफ्फरपुर से जो ये न्यू मुजफ्फरपुर से ये खबर छपा है और इसमें बताया जा रहा है कि प्रमुख संवाददाता कॉपी की जांच हुई, अंक चढ़ाना ही नहीं है, यानी कि कॉपी का तो जांच हुआ लेकिन अंक चढ़ाया ही नहीं। कहीं अवार्ड शीट पर ब्लैंक तो कहीं बार कोड मिसिंग, यानी कि देखिए यहाँ पर बहुत बड़ी अपडेट बताया जा रहा है कि जो अवार्ड शीट होता है उस पर जो सब्जेक्टिव आपका क्वेश्चन होता है उस पर जो होता है जितना भी आपने बनाया है, जितना आपको मार्क्स मिलना चाहिए वो नंबर जो है उस पर चढ़ाया जाता है। लेकिन परीक्षक लोग क्या किए, वो कॉपी तो चेक कर लिए लेकिन ब्लैंक शीट पर भी नंबर नहीं चढ़ाए और वो कोड भी नहीं चढ़ाए। कोड क्या होता है तो आपको बता दें, कोड जो आप लोग रोल कोड, रोल नंबर और केंद्र का नाम लिखते हैं ये सब होता है, तो ये सब भी नहीं चढ़ाए हैं। तो आप लोग समझ सकते हैं कि आपका रिजल्ट जो है वो पेंडिंग में भी जा सकता है। तो चलिए इसके लिए क्या क्या और अपडेट आगे दे रहा है आप लोग पढ़िए, पूरा आपको हम पढ़ के सुनाते हैं, आप लोग देखिए। देखिए मैट्रिक कॉपी जांच में अलग अलग जिलों से यह मामला सामने आया है कि कॉपी जांचने के बाद परीक्षक अवार्ड शीट पर अंक चढ़ाना भूल गए। अवार्ड शीट यानी कि कॉपी का एक अवार्ड शीट आता है, उस पर सभी परीक्षार्थी का नाम, जिला का नाम, ये सब लिखा रहता है, स्कूल का नाम, वहाँ पर अंक चढ़ाना होता है। तो वो परीक्षार्थी यानी शिक्षक लोग अंक चढ़ाना ही भूल गए। और आगे देखिए क्या क्या यहाँ पर न्यूज़ में दिया गया। कई मूल्यांकन केंद्रों से दर्जनों कॉपियों की ब्लैंक अवार्ड शीट भेज दी गई है, यानी कि कॉपी की जांच तो पूरा हो गया, वहां से जितने भी ज़िले हैं, जैसे कि आप कोई भी ज़िला से बिहार में है, तो वहाँ पर जो आपका अवार्ड शीट यानी कि अंक जिस पर चढ़ाया जाता है वो भेज दिया गया पटना में, पटना में भेज दिया गया। लेकिन वहाँ पर क्या हुआ आगे चलिए आपको समझाते हैं। आगे देखिए क्या क्या दिया जा रहा है।
आगे दिया जा रहा, बोर्ड ने सभी मूल्यांकन केंद्रों को ऐसी कॉपियों की सूची भेजते हुए जवाब दिया, यानी कि जो जितने भी परीक्षार्थी हैं, जितने भी टीचर लोग थे, वो सभी कॉपी चेक कर लिए, लेकिन वो ब्लैंक शीट पर अंक नहीं चढ़ाए और सीधे पटना वो लोग भेज दिए अपना जो होता है ब्लैंक शीट उसको। वहाँ पर जब जाँच हुआ कॉपी का तो पता चला कि इसमें अंक ही चढ़ा हुआ नहीं है। तो वो सभी वहाँ पर बोर्ड बोर्ड जो है आनंद किशोर, उनके द्वारा और उनकी जो टीम है उनके द्वारा इन सभी कॉपी जो मूल्यांकन केंद्र हुआ इन सभी की सूच कॉपियाँ की सूची भेजते हुए जवाब मांगा कि और संबंधित परीक्षकों को अवार्ड बोर्ड भी बुलाया, यानी कि जितने भी टीचर चेक किए थे और अवार्ड शीट पर उन्होंने अंक नहीं चढ़ाया उन सभी को बोर्ड यानी बोर्ड की तरफ से बुलाया गया है, पटना बुलाया गया। और आप आपको आगे समझा दें, सूबे में एक हज़ार से अधिक अवार्ड शीट पर अंक नहीं मिला। देखिए काफ़ी मिस्टेक यहाँ पर किया जा रहा है, एक हज़ार से प्लस अंक मार्कशीट अवार्ड शीट जो है उस पर बच्चा का अंक नहीं चढ़ा, तो बतलाइए ऐसे में बच्चा फेल होगा एकदम। तो देखिए ये नहीं हुआ। वहीं पाँच दर्जन यानी कि वहीं पाँच दर्जन कॉपियों को वो और कोड भी नहीं मिला। पाँच दर्जन का मतलब समझ सकते हैं, एक दर्जन में बारह होता है, यानी कि आप टोटल समझ सकते हैं बारह पच्चीस साठ, यानी साठ कॉपियों में लगभग अवार्ड शीट यानी और कोड यानी कि आपका नाम और जो आपका कोड है, विषय कोड, ये सब कुछ चढ़ाई नहीं। तो बतलाइए ऐसे में मिसिंग किया जा रहा है। तो ये सभी के लिए जांच किया जा रहा है और जिले में छह मूल्यांकन केंद्रों पर मैट्रिक की कॉपी का जांच चल रही है। तो ये सब यहाँ पर हो रहा है। आगे देखिए क्या इसके बारे में बताया जा रहा है। आगे देखिए कई मूल्यांकन केंद्रों की अवार्ड शीट पूरी तरह ब्लैंक हैं। तो ब्लैंक का मतलब वहाँ पर कुछ चढ़ाई नहीं। तो देखिए जिले में कई केंद्र ऐसे हैं जहाँ 300 से अधिक कॉपियों का अंक नहीं चढ़ा, यानी 300 से अधिक कॉपियों पर अंक ही नहीं चढ़ाएगा। इनकी अवार्ड शीट पूरी तरह ब्लैंक है। कई केंद्र में ऐसे भी हैं जहां 40 से 50 की संख्या में अवार्ड शीट ब्लैंक ही ब्लैंक ही भेज दी गई। ब्लैंक ही भेज दी गई कि मतलब उस पर कुछ चढ़ाया नहीं, अंक ही नहीं चढ़ाया और जैसा था कॉपी वैसा ही पटना भेज दिया गया। तो चलिए आगे आपको जानकारी दे दें। जिले में देखिए कौन कौन जिले में ये हो रहा है। देखिए जिला का नाम तो नहीं दिया गया है, लेकिन मुजफ्फरपुर का यह बात बताया जा रहा है, मुजफ्फरपुर जिले के बारे में बताया जा रहा है। तो देखिए मुजफ्फरपुर में तिलहुत, ठीक है ना, तिलहुत एकेडमी, चूंकि प्रभा प्रभात तारा आबोडा, ठीक है ना, आवेडा हाई स्कूल, राधा कृष्ण राधा कृष्ण देवी, ठीक है ना, और राधा कृष्ण केंदिया और मुखर्जी सेमिनरी, ठीक है ना, सेमिनरी केंद्र पर कॉपियों की जांच चल रही है। यानी कि ये देखिए यहाँ पर दिया गया है, आप देख लीजिए आप किस जिला से हैं और आपके जिला में क्या ये सब स्कूल है। तो देख लीजिए यहाँ पर लिखा गया है, जो आप देख सकते हैं चार पांच स्कूल का नाम यहाँ पर लिखा गया है। तो इन सभी पर जांच चल रही है, जहाँ से ब्लैंक अवार्ड, ठीक है ना, ब्लैंक अवार्ड शीट की अवार्ड जो है वह की गई है। सबसे कम राधा कृष्ण एकेडमी, ठीक है ना, सबसे कम राधा कृष्ण एक केडिया, ठीक है ना, केडिया में ब्लैंक अवार्ड शीट गया है, यानी कि उस पर कुछ अंक ही नहीं चढ़ाया गया। ये सबसे ज़्यादा किस स्कूल में किया गया है तो देख लीजिए राधा कृष्ण केडिया में। तो देखिए इसके बाद यहाँ से महज पाँच कॉपियों का अंक नहीं चढ़ा मिला, पांच कॉपियों पर अंक नहीं चढ़ा था, अन्य सभी मूल्यांकन केंद्रों पर संख्या अधिक है। चलिए देख लीजिए, परीक्षार्थी को नहीं मिल पाएगी जानकारी। देखिए यहाँ पर कई ये सभी भी जानना जरूरी है। देखिए ब्लैंक अवार्ड शीट के साथ कई कॉपियाँ कॉपियों के वर्क भी मिसिंग, वर्क वर्क मैंने आपको पहले बता दिया, आपका जो पहचान होता है वो सब, तो वर्क मिसिंग रहने से परीक्षार्थी के बारे में जानकारी ही नहीं मिल पाएगा। जब आपका क्या रोल नंबर, रोल कोड है, ये सब अगर नहीं रहेगा तो क्या आपके बारे में जानकारी पता चलेगा? नहीं पता चल पाएगा। तो कॉपी की जांच में नई प्रक्रिया के तहत अवार्ड शीट पर अंक अंक ही चढ़ाना चढ़ाना जो है वो भूल गए थे और बोर्ड को वहीं वहीं बोर्ड जो है ना बोर्ड को भेजा भेजना है। तो बोर्ड के पास जब अवार्ड शीट पहुंची तो बोर्ड इस मामले का खुलासा करते हुए बतलाया कि मूल्यांकन केंद्रों पर निदेशकों ने बताया है, ठीक है ना। जैसे ही बोर्ड को ये सब जानकारी पता चला तो वो सभी क्या किए, परीक्षक जितने भी कॉपी जांच कर रहे थे उन सभी को कहाँ बुलाए तो पटना बुलवाए और यह लापरवाही जो किए हैं उनको पटना में बुला करके उन्हें जो भी दंड होगा दंड भी दिया जाएगा, साथ में अवार्ड शीट पर उनको फिर से कॉपी चेक करके अंक दिया जाएगा। तो ये पूरी जानकारी थी आपके लिए और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलिए ये आपने देख लिया और आप लोगों का रिजल्ट देखिए। वैसे तो कॉपी तो जांच आपका चौदह तारीख को ही समाप्त हो गया, चौदह मार्च को आपका समाप्त हो गया है। अब रिजल्ट की बारी है कि कब आएगा, तो देखिए रिजल्ट बहुत जल्द आ सकता है। और देखिए ये चौदह तारीख के बाद बढ़ा दिया गया है, लगभग ये आपका जाँच जो है अब दो दिन और चलेगा। दो दिन और चलेगा का मतलब आप लोग समझ सकते हैं कि सोलह मार्च तक, सोलह तारीख तक चलेगा। तो यानी कि अठारह, ये ट्वेल्थ का जो रिजल्ट है वो संभावना जताया जा रहा है कि अठारह तारीख तक आ जाएगा। तो ये मैट्रिक का रिजल्ट जो है वो भी आपका इकतीस मार्च तक संभावना है कि आ सकता है। ये नहीं मैं कह रहा हूँ कि आ ही जाएगा, लेकिन संभावना है कि आ सकता है, नहीं तो आपका अप्रैल के प्रथम सप्ताह में आ सकता है, ठीक है। तो चलिए वीडियो अगर हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और भी आ, कुछ जानकारी लेना तो हमारे साथ जुड़े रहेंगे।